नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का you psc पर। मैं हूं Ankit Avasthi, आप हैं मेरे साथ में आज एक बेहद इंटरेस्टिंग टाइटल में, और वो इंटरेस्टिंग टाइटल क्या है? Alexei navalny गिरफ्तार हो गए हैं। Alexei navalny थे कहां जो गिरफ्तार हो गए हैं, चर्चा करेंगे। लेकिन लाइन को अगर आप ध्यान से देखें, जिनमें लिखा है जिन्हें रूस ने जहर देकर मारने का प्रयास किया था। रूस ने जिसे जहर देकर मारने का प्रयास किया था वो व्यक्ति हाल ही में गिरफ्तार हुआ है। सवाल बनता है गिरफ्तार कहां हुआ है? आंसर है मेरे प्यारे साथियों, रूस में गिरफ्तार हुआ है। रूस में ये कर क्या रहे थे, एक एक करके सारी बातें आपको बताएंगे। आपने तो पढ़ा था इनके बारे में कि ये तो जर्मनी में इलाज करा रहे थे। बिल्कुल जनाब, ये इलाज करवा आए हैं। ये तो वही है ना जिन्हें नोवी चौक दिया गया था। एक एक करके सारी कहानियों को सिलसिलेवार तरीके से बताते हैं कि कौन है वो व्यक्ति जिससे पुतिन को डर लगता है, कौन है वो व्यक्ति जिसको जहर देने का प्रयास किया गया, वो फिर बच गया है। क्या ये जहर पहली बार दिया गया है? आज के सेशन में जानेंगे। क्या इससे पहले भी इनको मारने का प्रयास हुआ था? सारी बातें एक एक करके सारी बातें सिलसिलेवार तरीके से जानना शुरू करते हैं। लेकिन जैसा कि आप सभी जानते हैं, सुर्खियों में है क्या है कि russia के अंदर हाल ही में Alexei navalny को गिरफ्तार कर लिया गया है और दुनिया के जितने भी प्रमुख देश हैं, इवन ह्यूमन राइट कमीशन तक इनकी गिरफ्तारी को गलत बता रहा है और कह रहा है कि russia को इमीडिएटली इन्हें छोड़ देना चाहिए। तो बड़ा सवाल है कि सर इन्हें गिरफ्तार करवाया किसने है? आंसर है एक कोर्ट के ऑर्डर से इन्हें गिरफ्तार किया गया है। अपडेट है कि इन्हें पंद्रह फरवरी तक के लिए न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। इनका गुनाह क्या था किसी को नहीं पता है। आइए बढ़ते हैं, आपके सामने कुछ महत्वपूर्ण अखबारों की, हिंदुस्तान टाइम्स की, एन डी टी वी की, इंडियन एक्सप्रेस की ये सारी खबरें हैं जिसमें बताया जा रहा है कि हाल ही में Alexei navalny गिरफ्तार हो गए हैं। आप में से जो बच्चे नए हैं, जिन्हें जानना है कि कहानी क्या है, जो पहली बार इस न्यूज को सुन रहे हैं, वो इस पूरी घटना को शुरू से जानना चाहेंगे। So here is the beginning of it. कौन है Alexei navalny? ये व्यक्ति हैं Alexei navalny. क्या है इनकी कहानी, आइए बताते हैं। मेरे प्यारे साथियों, जब भी russia का नाम आता है तो सबसे पहले एक व्यक्ति का नाम Vladimir Putin, the strong man, जिनको देखकर के ये फील आता है कि ये आदमी शायद कभी बूढ़ा नहीं होगा। मेरे प्यारे साथियों, russia के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन, जिन्हें किसी से डर लगता है, उनका नाम है Alexei navalny. ये मैं नहीं कह रहा हूं मेरे प्यारे साथियों, ये कहा है वॉशिंगटन पोस्ट, ये वॉल स्ट्रीट जर्नल जो कि एक अमेरिका का अखबार है, उसकी हेडलाइन है आप लोगों के सामने। और वो क्या है? Notable and quotable, the man Vladimir Putin fears most. वो व्यक्ति जिससे व्लादिमीर पुतिन सबसे ज्यादा डरते हैं। आप पूछेंगे ये न्यूज कब की है? मेरे प्यारे साथियों, ये न्यूज दो हज़ार तेरह की है। फिर आपके मन में सवाल आएगा, अच्छा ये घटना इतनी पुरानी है? जी हां, इससे भी पुरानी है। हम आपको शुरुआत से बताएंगे। मेरे प्यारे साथियों, दो हज़ार तेरह के अंदर वॉल स्ट्रीट जर्नल जो कि अमेरिका का एक प्रमुख अखबार है, उसने अपनी सुर्खी में बनाया था इस बात को कि व्लादिमीर पुतिन किसी से डरते हैं तो उसका नाम है Alexei navalny.
कौन है ये व्यक्ति जो आपने अभी हाल फोटो में देखा? यही है वो व्यक्ति Alexei navalny. ऐसा क्या है जिसके कारण पुतिन डरते हैं? अभी बताते हैं। क्योंकि पुतिन का कार्यकाल अपने आप में डराने वाला भी बनता है। कैसे? मेरे प्यारे साथियों, व्लादिमीर पुतिन का जन्म कैलिनग्राड नामक स्थान पर हुआ था वर्ष उन्नीस सौ बावन के अंदर, जो कि सेंट पीटर्सबर्ग के नजदीक स्थित है। मेरे प्यारे साथियों, यहां पर जन्मे हुए व्लादिमीर पुतिन बहुत लंबे समय तक russia की खुफिया एजेंसी, जिसे हम के जी बी कहते हैं, इसमें एक स्पाई एजेंट के रूप में ईस्ट जर्मनी में काम करते रहे। व्लादिमीर पुतिन जब देश मतलब आगे की तरफ बढ़ते रहे, कोल्ड वॉर के समय में ईस्ट जर्मनी में काम करते रहे, यू एस एस आर का जब विघटन हुआ तो ये यू एस एस आर के विघटन के समय russia पहुंच चुके थे उन्नीस सौ इक्यानवे में। उन्नीस सौ इक्यानवे में पहुंचे हुए व्लादिमीर पुतिन, जो कि बहुत लंबे समय तक के जी बी की सर्विस में लगभग पंद्रह सोलह साल तक रह चुके थे, खुफिया एजेंसी की सर्विसेज में रह चुके थे, एक स्पाई एजेंट के रूप में रह चुके थे, वो इलेक्शन में खड़े होते हैं और वो वर्ष दो हज़ार के अंदर एक प्रेसिडेंट के रूप में निर्वाचित होकर के दुनिया के सामने आ जाते हैं। प्रेसिडेंट के रूप में इनका निर्वाचित होना वर्ष दो हज़ार में यों ही नहीं हो गया था, इससे पहले भी इन्हें as a deputy prime minister appoint किया गया था नाइनटीन नाइंटी नाइन में। इनके बाद में मेरे प्यारे साथियों, ये वर्ष दो हज़ार चार में फिर से सेकंड टर्म के लिए प्रेसिडेंट चुनकर के आते हैं। अगर russia में ऐसा होता है कि जो व्यक्ति दो बार प्रेसिडेंट रह ले वो वापस नहीं रह सकता, इसलिए इन्होंने प्राइम मिनिस्टर का पद ऑप्ट किया। प्राइम मिनिस्टर रहने के बाद में ये फिर से वापस प्रेसिडेंट बन के आते हैं दो हज़ार बारह में और अपना कार्यकाल बढ़ा करके छह साल कर लेते हैं। लेकिन इसी बीच में कोई था जो इनके ऊपर पूरी नजरें डाल के बैठा था और अपने छह साल के कार्यकाल में दो हज़ार बारह के बाद दो हज़ार अठारह में फिर से छह साल के लिए ये चुन के आ जाते हैं। ऐसा लगता है कि ये आजीवन पावर में रहने का अपना सपना पूरा करना चाहते हैं। वर्तमान में व्लादिमीर पुतिन जिस पद पर हैं या जिस कार्यकाल में हैं, वो कार्यकाल दो हज़ार चौबीस में पूरा होगा। जो व्यक्ति दो हज़ार से अपनी सक्रिय राजनीति में शुरू हुआ, निन्यानवे से दो हज़ार के बीच में प्रधानमंत्री रहा, दो हज़ार से लेकर के लगातार मेरे प्यारे साथियों दो हज़ार आठ तक जो व्यक्ति प्रेसिडेंट रहा, उसके बाद में दो हज़ार आठ से दो हज़ार बारह के बीच में प्रधानमंत्री के पद पर रहा और दो हज़ार बारह से लेकर दो हज़ार चौबीस तक वापस राष्ट्रपति। इतना लंबा कार्यकाल इन्होंने russia के प्रधान के रूप में अपना बिताया है। लेकिन इसी बीच में कोई था जो इन्हें हर चीज पर टीज कर रहा था और वो था Alexei navalny, जिसके बारे में वॉल स्ट्रीट जर्नल ने भी कहा था कि दो हज़ार तेरह में कि इन्हें मारने का प्रयास जरूर किया जाएगा और ऐसा ही हुआ। आइए इसका इतिहास थोड़ा आपको बताते हैं। मेरे प्यारे साथियों, दो हज़ार आठ में जब अपने आप का अगर आप कार्यकाल नोटिस करें तो आप इधर देखेंगे कि दो हज़ार आठ के समय पर ये प्रेसिडेंट हुआ करते थे। तो मेरे प्यारे साथियों, जब ये प्रेसिडेंट के पद पर थे उसी समय Alexei navalny एक वकील हुआ करते थे। इन्होंने वकील वकालत छोड़ करके एक एक्टिविस्ट का कार्य शुरू किया।
और इन्होंने दो हज़ार आठ में ब्लॉग लिखना शुरू किया। ब्लॉग का मतलब होता है कुछ अपने द्वारा समझाई गई बातें दुनिया को अपने द्वारा राइटअप्स के माध्यम से समझाने का प्रयास किया। और उन्होंने दो हज़ार आठ में ही russia के राष्ट्रपति पुतिन के ऊपर करप्शन के चार्जेस लगाए कि ये व्यक्ति करप्ट है, ये करप्शन करता है। करप्शन की बात alexei navalny के द्वारा जब लाई गई तो इसके बाद मेरे प्यारे साथियों वर्ष दो हज़ार सत्रह के अंदर नवाल्नी खुद चुनाव में खड़ा होना चाहते थे। दो हज़ार अठारह के चुनावों में, जिसमें कि व्लादिमीर पुतिन अगले छह वर्ष के लिए चुनने जा रहे थे, लेकिन व्लादिमीर पुतिन के द्वारा alexei navalny को चुनाव लड़ने से ही प्रतिबंधित करवा दिया गया। ये वही व्यक्ति है जिसे मल्टीपल टाइम गिरफ्तार किया गया है russia की पुलिस के द्वारा। मेरे प्यारे साथियों, alexei navalny को वर्ष दो हज़ार सत्रह में एक ऐसा पदार्थ फेंक करके ट्रीट किया गया जिससे इनका चेहरा पूरा हरा हो गया था। इनके चेहरे पर यह हरा कलर एक विशेष प्रकार की डाई के द्वारा किया गया था। जब ये किसी एक सार्वजनिक सभा में थे तो इनके ऊपर किसी ने डाई फेंक दी, कुछ ऐसा पदार्थ फेंका जिससे इनकी आंखों में परेशानी हो गई। मेरे प्यारे साथियों, वर्ष दो हज़ार उन्नीस में ऐसा होता है कि alexei navalny को वापस से एक जहर दिया जाता है। आप पूछेंगे इस व्यक्ति को कितनी बार जहर दिया गया? इसको मारने का बहुत बार प्रयास हुआ है। दो हज़ार सत्रह के बाद दो हज़ार उन्नीस में इन्हें वापस से एक जहर दिया गया और वो जहर उन्नीस में दिया गया तो क्या वो नोविचॉक था? नहीं नहीं नहीं, इससे पहले भी दिया जा चुका है। उससे इनको हल्की फुल्की एलर्जी हुई। बोले russia के जहरों में दम नहीं है क्या? भाई दम बहुत है, लेकिन इस बात का भी फियर होता है कि वर्ल्ड क्रिटिसिज्म करेगा, तो ऐसे जहर का उपयोग किया जाता है जिससे कि कहते हैं सांप भी मर जाए और लकड़ी भी ना टूटे। लेकिन यह घटना यही नहीं रुकी। जब इनको कुछ नहीं हुआ तो यह व्यक्ति मेरे प्यारे साथियों बीस अगस्त दो हज़ार बीस को alexei navalny को एक ऐसा जहर दिया गया जिसे हम नर्व एजेंट को तोड़ने वाला कहते हैं। मेरे प्यारे साथियों, नर्वस सिस्टम को तोड़ने वाला जहर दिया गया जिसका नाम नोविचॉक था। मेरे प्यारे साथियों, चौवालीस वर्षीय लॉयर alexei navalny को व्लादिमीर पुतिन के द्वारा एक ऐसा जहर दिया गया जिससे ये पूरी तरह सुध-बुध खो बैठे। ये घटना है, अगर आपको दिखाई दे रहा हो तो बीस अगस्त दो हज़ार बीस की, जहां पर इन्हें alexei navalny को एक ऐसी यात्रा जिसमें कि ये ओम्स्क नामक शहर से यात्रा पर फ्लाइट में निकले हुए थे तो इन्हें जहर दिया गया। अब आप पूछेंगे कि कैसे दिया गया, क्या इनको मुंह में डाल दिया गया? जी नहीं, इनके द्वारा जारी रिपोर्ट में पता चला है कि इन्होंने जो अंडरवियर पहनी हुई थी उसके माध्यम से जहर इंसर्ट किया गया था। बोले कौन सा जहर था? मेरे प्यारे साथियों, नोविचॉक नामक जहर था। आइए मैं आपको बताता हूं कि किस प्रकार से इंटरनेशनल न्यूज को हमने अपने सेशंस में कवर किया है। अगर आप ये फोटो देख रहे हैं, तारीख नोटिस करें इक्कीस अगस्त दो हज़ार बीस को, बीस अगस्त को जहर दिया गया था, इक्कीस अगस्त को हमने अपनी क्लास में इस खबर को कवर किया था। यह आपको बताता है कि किस प्रकार से अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों को हमारी सुबह साढ़े छह बजे वाली जो टू पॉइंट जीरो पर क्लास होती है उसमें हमेशा कवर किया गया है। आप सोचिए, उस मुद्दे को हमने कवर किया जो अब तक सुर्खियों में बना हुआ है और दूसरे दिन ही हमने ये न्यूज ऑप्ट कर ली थी जो आप लोगों के लिए अब तक महत्वपूर्ण है।
मेरे प्यारे साथियों, कहा गया कि ऐसी स्थिति में बाईस अगस्त को जब इन्हें जहर दे दिया गया था, बीस अगस्त को जहर दिया गया, इक्कीस को हमने इसको न्यूज में कवर किया, बाईस अगस्त को Alexei navalny जो हैं इन्हें ले जा करके you U S मतलब क्या कहते हैं इसको, russia से उठा करके जर्मनी ले जाया गया, एयरलिफ्ट कर दिया गया। एयरलिफ्ट का मतलब हुआ कि इनको इलाज करवाने के लिए जर्मनी वायुयान के माध्यम से ले जाया गया russia से। जर्मनी में जब ये गए तब लोगों के माध्यम से, वैज्ञानिकों के माध्यम से पता चला कि इन्हें जो जहर दिया गया है उसका नाम और कुछ नहीं, उसका नाम मेरे प्यारे साथियों नोवी चौक है। और यह खबर प्रकाशित करी तीन सितंबर को द हिंदू ने। द हिंदू ने यह खबर जो निकाली, ये सब ये जर्मनी के ही जो न्यूज थे उन रूम से बाहर निकाली और यह बताया कि किस प्रकार से Alexei navalny को नोविचॉक दिया गया है। नोविचॉक एक ऐसा नर्व एजेंट है जिसकी भयावहता का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि इस जहर को देने के लिए किसी व्यक्ति के संपर्क में आना भी जरूरी नहीं है। अगर यह जहर किसी व्यक्ति के सामने हवा में उड़ा दिया जाए तो भी वो व्यक्ति इससे परेशान होकर मर सकता है, उसका नर्वस सिस्टम खत्म हो सकता है। मेरे प्यारे साथियों, दुनिया में अत्यंत भयानक भयानक रासायनिक हथियार हुए हैं। दुनिया ने वीएक्स और सेरीन नामक बहुत सारे खतरनाक जहर देखे हैं। वीएक्स एक बहुत बड़ा जहर रहा है, केमिकल रसायन रहा है। ऐसे ही सेरीन, साइक्लोसेरीन, ये दो और जहर भी रहे हैं जो वर्ल्ड वार टू के समय बहुत ज्यादा प्रचलित थे। ये उनसे भी खतरनाक, उनसे भी मल्टीपल टाइम खतरनाक जहर है। मेरे प्यारे साथियों, ये फोर्थ जनरेशन जहर कहलाता है। इसके बारे में बहुत पुराना इतिहास है। कहा जाता है कि जब यू एस एस आर के साइंटिस्टों से पूछा जाता था कि क्या आपके पास कोई जहर है, आप पूछेंगे यू एस एस आर कहां से आ गया। मेरे प्यारे साथियों, नाइनटीन नाइंटी वन में यू एस एस आर ही russia समेत पंद्रह देशों में टूटा था। तो वैज्ञानिक इस बात को दम भरते हुए कहते थे कि वीएक्स और सेरीन तो कुछ भी नहीं, हमारे पास इससे भी भयानक हथियार हैं। याद रखिएगा, केमिकल फॉर्मूले आप, केमिकल रासायनिक रासायनिक हथियार आपसे पूछे जा सकते हैं। तो वीएक्स, सेरीन और नोविचॉक ये प्रमुख रसायन हैं, आप याद कर सकते हैं। तो इन्होंने अपने द्वारा ये बात बताई। हमने आप लोगों के लिए एक चीज और ढूंढी और वो ये थी कि कौन सा रासायनिक फॉर्मूला होता है इस नोविचॉक में। मेरे प्यारे साथियों, इसका फॉर्मूला है ऑर्गेनोफॉस्फेट कहलाते हैं नोविचॉक के अंदर पाए जाने वाले रसायन। इन ऑर्गेनोफॉस्फेट से निर्मित होता है नोविचॉक। मैंने आपको फॉर्मूला बता करके ये नहीं बता दिया है कि इससे जहर बन जाएगा। मेरा कहने का कंसर्न है कि इसमें ऑर्गेनिक पदार्थ है, फॉस्फेट भी है, इनसे मिलकर के मेरे प्यारे साथियों ये जहर बनता है। ये जहर कुछ व्हाइट पाउडर जैसा दिखाई देता है, जिसे शरीर पर, स्किन पर टच करके भी शरीर में एंट्री कराया जा सकता है। जैसे हवा के माध्यम से, आपकी आंखों के माध्यम से, आपके सूंघने के माध्यम से आपके शरीर में पहुंचाया जा सकता है। इवन स्किन पर टच करने से ये स्किन में अपने आप अंदर चला जाता है। Alexei navalny के बारे में भी यही कहा गया कि उन्हें यह जहर इसी प्रकार से दिया गया था। जब वो फ्लाइट की यात्रा पर थे तो उनकी अंडरवियर पर इसको चिपका दिया गया था और वहां से ब्लड के माध्यम से ये उनके शरीर तक पहुंच गया। और उसने किया क्या? उसने मेरे प्यारे साथियों इन्हें गिरफ्तार कर, उसने किया क्या, उसने इनको पूरी तरह बेहोश कर दिया, फिर इन्हें एयरलिफ्ट कर, एयर मतलब हवाई जहाज से उतार करके हॉस्पिटल पहुंचाया गया। अब आप पूछेंगे कि ये सारी बातें पता कैसे चली, तो इसके बारे में मेरे प्यारे साथियों alexei navalny ने हाल ही में कुछ दिन पहले एक खुलासा किया था जिसमें इन्होंने उन लोगों से बात करने का दावा किया था जिन्होंने इन्हें जहर दिया था। यानी कि alexei navalny ने हाल ही में एक वीडियो यूट्यूब पर अपलोड किया था जिसमें इन्होंने लिखा था, I called my killer, he admitted. मैंने अपने मारने वाले को फोन किया और उसने एडमिट किया कि हां, मैंने ही आप लोगों को, मैंने ही आपको जहर दिया था। हमने इसके ऊपर भी वीडियो कवर किया था, ये आपके सामने हमारी प्रेजेंस है। मॉर्निंग सुबह साढ़े छह बजे वाली क्लास में छब्बीस दिसंबर को हमने इसी के बारे में आपको न्यूज बताई थी। मेरे प्यारे साथियों, आप अपडेटेड देखते जाइए किस प्रकार से हमने इस सुर्खी को हमेशा कवर किया है। अब आगे की तरफ हम आपको बता रहे हैं, ये न्यूज हमने आपको पूरी डिटेल में बताई थी। अब उसके बाद में आगे क्या होता है, उसके बाद में मेरे प्यारे साथियों वर्तमान की न्यूज ये है कि ये रिसेंटली अपना इलाज करा के स्वस्थ होकर जर्मनी से russia पहुंचे और इन्हें गिरफ्तार कर लिया गया पंद्रह फरवरी तक के लिए, जिसका दुनिया में बहुत पुरजोर विरोध हो रहा है। russia की इसके प्रति मतलब लोग भत्सरना कर रहे हैं कि ऐसे व्यक्ति जो कि आपके खिलाफ बोल रहा है आप उसे गिरफ्तार कर ले रहे हैं। यह था मेरे प्यारे साथियों इनसे संबंधित तथ्य। लेकिन एक अतिरिक्त तथ्य भी मैं आपको बता देता हूं। russia का इतिहास बहुत पुराना है जिसमें यह भी तथ्य निकल के आता है कि जिस जिसने व्लादिमीर पुतिन के खिलाफ बोला उन्हें जहर दे दिया गया, और उन जहर दिए जाने में बहुत सारे लोग फेमस रहे हैं। जैसे russia के ही कुछ जासूस जिन्होंने russia की जासूसी छोड़ दी थी, नौकरी छोड़ दी थी, उनमें से सरगई स्क्रिपाल का नाम है। सरगई स्क्रिपाल और उनकी बेटी जो कि जाकर के यू के में रहने लग गए थे, russia की स्पाई एजेंसी का काम करना उन्होंने छोड़ दिया था, उन्हें भी जहर देकर के मार दिया गया था मेरे प्यारे साथियों। इसी प्रकार से सितंबर दो हज़ार अठारह में एक और मतलब वो था व्यक्ति था जो कि व्लादिमीर पुतिन का खिलाफ बोला करता था, जिसका नाम पोइट वर्जिलो था, उन्हें भी जहर देकर के मार दिया गया था। ये यहां पर कुछ फहरिस्त है उन लिस्ट की, उन लोगों की जिन्हें जहर देकर के मार दिया गया, जो भी यू एस एस जो भी व्लादिमीर पुतिन के खिलाफ बोलते रहे। मेरे प्यारे साथियों, हम पूरी तरह से इस घटना के अंदर अपनी तरफ से केवल इतनी टिप्पणी करना चाहते हैं, और वो टिप्पणी है कि कोई भी ऐसी घटना जो कि डिसेंट की आवाज रोकती हो, जनता की आवाज रोकती हो, वो हमेशा दुनिया के किसी भी कोने में, किसी भी भूखंड में निंदनीय है। यह हमारा पॉलिटिकल स्टेटमेंट नहीं है, यह आपकी परीक्षा का उपयोगी तथ्य है। लोकतंत्र की, जनता की बात दबाना, अभिव्यक्ति की आजादी को रोकना, आपके विरोध को मुखर रूप से होने से रोकना, यह किसी भी प्रकार से किसी भी लोकतंत्र की या किसी भी देश की समृद्धि के लिए घातक हो सकता है। इसी के साथ ही हम अपने वीडियो को यहीं पर विराम देते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आपको ये वीडियो जानकर अच्छा लगा तो सेशन को शेयर भी करें और लाइक भी करें। फिर मुलाकात करते हैं ऐसी घटनाओं के साथ अगले सेशन में। Till then take care, thank you so much.